दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज सुबह को थोड़ी देर हो गई, तबीयत सही नहीं थी, आवाज़ ही नहीं निकल रहा था। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे हैंड वाश। हैंड वाश का कल बेस हमने बना लिया था, ठीक है। वैसे मैं चार घंटे या छः घंटे रखता हूँ, रात ठीक ठाक तबीयत ख़राब थी, तो अब इस बेस को बनाए हुए चौदह घंटे हो गए। ये देखो, साफ शफाफ ट्रांसपेरेंट। दोस्तों इसमें बहुत काम बाकी है। ट्रांसपेरेंट जो अब लग रहा है ना ये बेस, अब जब इसमें हम दूसरी चीज़ें डालना शुरू करेंगे तो ये थोड़ा ना डमी हो जाता है। वो कौन सी केमिकल है जो इसको डमी करता है? अभी साफ शफाफ है। तो कल बेस हमने तैयार कर ली। बेस में सीधा सीधा फार्मूला है, पानी है जनाब अली, ठीक है ना। पंद्रह सौ ग्राम पानी डाला था, शैम्पू बेस डाला था दो सौ बीस ग्राम, और कलर डाला था पाँच ग्राम, नमक डाल रहा था दस ग्राम। ये बेस है। कल वो भी दोस्तों को समझाया कि न्यूट्रलाइजेशन क्या है, बेस क्या है। न्यूट्रलाइजेशन उसको कहते हैं, हम जब बेस और एसिड आपस में मिलाते हैं तो वो रिएक्ट करके अपने जोड़े, अपने ग्रुप, अपने शेल कंप्लीट आयोनाइज कर लेता है, न्यूट्रलाइज करता है। तो वो होता है न्यूट्रलाइजेशन का अमल। मगर ये बेस है, इससे में अब एसिड नहीं डाली, एसिड हमें डालनी भी नहीं है। हम हमने इसके एक एक पार्टिकल को अलहदा कर दिया। वाटर शैम्पू बेस को जब अब बारह चौदह घंटे रखा तो उसका एक एक बॉन्ड टूट गया, तोड़ना है। अब इसमें क्या क्या शामिल करना है वो मैं बता देता हूँ। आपकी ये हैंड वाश तैयार करने जा रहे हैं, ठीक है ना। अभी इसमें ग्लिसरीन जाएगी, कोको बटेन साठ ग्राम, ग्लिसरीन पाँच ग्राम, के डी साठ ग्राम। तो ये वेट पड़ा हुआ है, इसको बोलते हैं भाई चलो, ये चल पड़ा। अभी ये रख देते हैं यहाँ पे, बाकी ये चीज़ें डालेंगे। केडी बिल्कुल आखिर में डालेंगे, केडी गाढ़ा करता है। हैंड वाश हम बना रहे हैं। ये सारी काविशें super shams washing powder की तरफ से कर रहे हैं, ठीक है जनाब अली। अब हम कोको बटेन डालने जा रहे हैं। कितना जनाब अली कोको बटेन है देख लें, साठ ग्राम।
ये कोको बटन तकरीबन साठ ग्राम चला गया, कोको बटन, ठीक है। अब गलती से केडी रख दिया, केडी आखिर में डालना। ग्लिसरीन है सिर्फ पाँच ग्राम, ठीक है, एक सेकंड। ग्लिसरीन भी डाल दिया, कोको बटेन भी डाल दिया। अब हम इसमें इसमें डालेंगे। अब ये मेरा दूसरा या तीसरा ट्रायल है हैंड वाश पे, ठीक है ना। असल इसकी टेक्निक को सीखना, टेक्निक ये है कि जनाब पहले बेस तैयार करो चार पाँच घंटे के लिए, उसके मालिक उसको उसको तोड़ दो एक एक चीज़ को। ये देखिए जनाब ट्रांसपेरेंट है, इसको पाँच मिनट के लिए रखते हैं। दो चीज़ें ये चली गई, ठीक है जनाब। उसके बाद केडी डालेंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा, ठीक जनाब। ये केडी जनाब, केडी में अस्सी ग्राम डालने जा रहा हूँ, ठीक है। ये केडी, ये केडी जनाब अली, ये केडी है। केडी हम डालेंगे, फिर इस मिक्स करेंगे। हम बना रहे जा रहे हैं हैंड वाश, ये प्रैक्टिकल लाइव हम चला रहे हैं ताकि काफ़ी दोस्तों की फरमाइश है कि भाई लाइव दिखाओ हमें। ये उठाया, ये इसमें डाल दिया। पहले ही बता रहा हूँ इसमें बहुत सारा काम बाकी है। एक कोई ऐसा केमिकल हम डालते हैं फिर ट्रांसपेरेंट कम रहता है। बड़ी कंपनियां क्या करती हैं, वो तो कमर्शियल है। अब ये खुद ही आगे पीछे हो जाएगा, मैं बता देता हूँ। वो कमर्शियल क्या करती है पता है, बेस बनाने के बाद फिर उसकी क्वांटिटी कोको बटन की ठीक ठाक कम करके, ग्लिसरीन कम करके, बेहतरीन खुशबू, बेहतरीन खुशबू डाल के मार्केट में लेके आती हैं। तो ट्रांसपेरेंट पे रहता है, क्योंकि कोको बटेन अगर तीन परसेंट है तो एक परसेंट डाल के, ग्लिसरीन जनाब अली पंद्रह परसेंट है तो पाँच परसेंट डाल के, परफ्यूम पंद्रह परसेंट यहाँ हम डाल रहे हैं तो वो तकरीबन ना चालीस पचास ग्राम दो किलो में मेरा अंदाज़ा है। बहरहाल बेहतरीन खुशबू डाल के बेहतरीन बोतल में बेहतरीन स्टिकर के साथ मार्केट में लेके आते। अब मुझे ये इसी पे रिसर्च करना बाकी है कि वो क्वांटिटी भी पूरी मैं डालूं और ट्रांसपेरेंट में रहे, उसी पे इसी पे इंशाल्लाह मैं काम करूँगा अब, क्योंकि ये दूसरा ट्रायल है मेरा हैंड वाश का। तो अभी मैं इसको घुमा के फिर आपको बताता हूँ। हाँ दोस्तों, हमारा ये हेयर शैम्पू तैयार हो गया। पहले हमने एक दिन पहले बेस बनाया था, पानी पिचहत्तर ग्राम, शैम्पू बेस ग्यारह ग्राम, साल्ट पॉइंट पचास परसेंट, शैम्पू बेस ग्यारह परसेंट, पानी पिचहत्तर परसेंट, कलर सिर्फ पाँच ग्राम डाला दो के जी के इस लाट में। हैंड वाश हम बना रहे हैं। ठीक चौदह घंटे के बाद कोको बटेन तीन परसेंट साठ ग्राम, ग्लिसरीन पॉइंट पंद्रह था तो मैंने पाँच ग्राम डाला, परफ्यूम मैंने नहीं डाला। के डी तीन था तो मैंने चार परसेंट डाला, अस्सी ग्राम। ठीक है ना, ये मेरा हैंड वाश है। आप आराम से स्क्रीन शॉट ले लो। ठीक है जनाब, जब आप स्क्रीन शॉट ले लोगे तो अभी ज़रा थोड़ा टाइम लगेगा इसको मिक्स होने में। दो घंटे के बाद ये साफ शफाफ हो जाएगा। ये देखो दोस्तों, ये कमाल ये है कि हमने बेस को बनाया पहले छः से बारह घंटे हम बेस रखने में कामयाब हो गए। ये मैंने अपनी रिसर्च के बाद निकाला ये चीज़ें। जो कमर्शियल एड बनाते हैं इंडिया वाले या Pakistan वाले, वो टाइमिंग वो जनाब दस दस मिनट में डाल के वो हमें गलत रास्ते पे लगाते थे। एक मरतबा मार्केट में आपका जो माल पिट गया, आपकी प्रोडक्शन की शिकायतें आनी शुरू हो गई, दुकानदार लेने से घबरा जाए, इनकार कर दे, ये समझो कि आपकी मार्केट तबाह हो गई। ये मेरे से हुआ है। मैं क्यों इन फ्रॉडियों से बार बात बात करता हूँ, कोई मेरी दुश्मनी नहीं है।
उनको कमीशन दस हज़ार, पंद्रह हज़ार लोग बड़ी मुश्किल से देते हैं, मैं एक लाख दिया, भाई मुझे अच्छी मशीनें बना के दो। मशीनों पे भी कमीशन डबल ट्रिपल उनसे ले ली, केमिकल से भी ले ली और रेसिपी ज़ीरो ज़ीरो कुछ नहीं आ रहा था। तो वही माल जब मैं अपने कंदरा शहर तकरीबन सौ दुकानों के आसपास से लेके गया तो वो पिट गया, हाथ जला रहा था। तो हमेशा के लिए मेरा अपना शहर सौ जो इर्द गिर्द जो गाँव थे वो मेरी मार्केट पिट गए, मार्केट तबाह हो गए, वहाँ मैं सेल नहीं कर पा रहा। एक दफ़ा आप गलत रेसिपी, गलत चीज़ बना के मार्केट में लेके जाओ तो वो पिट जाता है, वो दुकानदार आपसे माल नहीं लेगा। यही मेरे से हुआ है, यही धोखा कर रहे हैं। कम अज़ कम ढाई तीन सौ कंपनी को इन्होंने तबाह किया गलत रेसिपी दे के। जब वो लेके गए छोटे छोटे गांव में, उन्होंने भगा दिया, भाई ये तो हाथ जला रहा है। तो इसलिए कहता हूँ किसी के रोज़गार को तबाह नहीं करो, किसी की ज़िंदगी से नहीं खेलो। तो ये जनाब आपका तैयार हो गया। बेस ये है इसमें कि आप बेस को आप बेस को छः सात घंटे मिक्स होने दें, ताकि एक एक बॉन्ड, एक एक मालिक्यूल्स, एक एक पार्टिकल्स इसके टूट ही जाए, साफ शिफाफ हो जाए। वो मैंने दिखाया था, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह ट्रांसपेरेंट है। तो अब तो ज़ाहिर है गैसेस अंदर बढ़ी हुई है, बुलबुले छोटे हैं। ये दो घंटे के बाद जब बैठ जाएगा तो बेहतरीन, आपको बेहतरीन इंशाल्लाह ये हैंड वाश होगा। तो दोस्तों आप भी रिसर्च करो, दूसरों की मोहताजी से बचो, दूसरों की गुलामी से बचो। जो हेल्पर चौकीदार और से जनाब उठ के आगे आया तो वो रिसर्च नहीं करेगा, वो सिर्फ आपको गलत रास्ते पे लगाएगा। आप खुद रिसर्च करो, करो, खुद मास्टर बनो। ये आपका हैंड वाश तैयार हो गया। वो आपका washing powder का कल बताया था कि वहाँ जोड़ना ज़रूरी है, एक एक बॉन्ड को हंड्रेड परसेंट आयोनाइज करना ज़रूरी है, ताकि जब ये पानी में जाए तो स्ट्रांग बेस, स्ट्रांग एसिड धमाके से टूटना शुरू हो जाए। पानी में टूटेगा, पानी में जंग करेगा, काम पानी में रिएक्ट करेगा। जितना ज़्यादा रिएक्ट होगा तितना आपका कपड़ा ज़्यादा रिएक्ट करेगा, ज़्यादा घूमेगा, ज़्यादा सफाई होगी। यहाँ जोड़ना ज़रूरी है ताकि फटने का इंतज़ार कर रहा है ये washing powder, ताकि मुझे यह पानी में डालें तो हम फटें, हम एंजॉय करें, हम लड़ें। जैसे पानी की मालिक्यूल इसको तोड़ेंगे तो ये धमाके से फटेंगे, फटेंगे तो आपके कपड़े पे रबिंग होगी, रगड़ाई होगी, रगड़ाई से आपका कपड़ा साफ हो जाएगा। यहाँ अब ये इंतज़ार कर रहा है इसमें क्योंकि <clears throat> पानी नहीं है, पानी थोड़ा डाल के आप हाथ में थोड़ा ये डालें तो ये फिर झाग शुरू करेगा। ये पानी और केमिकल, ये मतलब hand wash, dish wash, liquid soap, आप अपने थोड़ा इसमें से लें और पानी जनाब या बालों में लगाएं या हाथ में लगाएं, जैसे पानी लगेगा इसको तो ये झाग बनाना शुरू करेगा, ठीक है ना। तो दो फ़लसफ़े हैं, इस फ़लसफ़े को अभी मैं अभी चल रहा है मेरा, इसको इस पे और मेहनत बाकी है और मेहनत मुझे करनी है। कोशिश करते हैं अल्लाह करे मैं कामयाब जाऊं और दोस्तों को एक एक चीज़ समझाऊं। दोस्तों सबसे पहले रेसिपी अपनी बनाओ, सबसे पहले मेहनत मजदूरी खुद करो। दो साल मेहनत करके आप बेहतरीन बेहतरीन कारीगर भी बन जाओगे, बेहतरीन सेलमैन भी बन जाओगे। शर्त यह है कि आप खुद करो। आज का हैंड वॉश तैयार है, ये सिर्फ अब इंतज़ार करेगा, ये बैठेगा, ये जो इनके थोड़ी गैसेस हैं ये निकलेंगे, बुलबुले ख़त्म हो जाएंगे, बैठ जाएंगे अपने अपनी जगहों पे। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह बेहतरीन लगेगा। देखो अभी ये भी ऊपर से जो है ना ये बारीक बारीक बुलबुले हैं, ये टूटेंगे, ये बैठ जाएंगे आराम के साथ। तो बेहतरीन हैंड वाश आपका तैयार हो गया। मैं जो सिखा रहा हूँ उसमें फ्री स्टाइल सिखा रहा हूँ, साइंस के फार्मूले पे मोहताज नहीं हूँ। शेल को ग्रुप बना देता हूँ, इलेक्ट्रॉन को जनाब फाइटर बना देता हूँ, जनाब यहाँ जोड़े बना देता हूँ, ये जोड़े को तोड़ना बताता हूँ, वहाँ जो जोड़ना बताता हूँ। मकसद है एक चीज़ को गेन करना, हासिल करना। आज तक इतना ही। खुदा हाफिज़।